हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। Shekhar Suman जी जो कि बहुत दिनों से सुशांत सिंह राजपूत के जस्टिस के लिए फाइट कर रहे हैं, तो उन्होंने रिसेंटली एक ट्वीट किया है जो काफ़ी चर्चे में है और काफ़ी तहलका मचाया हुआ है। तो ये ट्वीट क्या है मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। Shekhar Suman जी लिखते हैं, Sushant's friend Sandeep Nahar also committed suicide, it is strange. Disha and two more of SSR's friends also connected with him had earlier ended their lives. Is there a common link or thread or is it just a coincidence? Point to ponder. यानी कि Shekhar Suman जी लिखते हैं कि sushant के दोस्त संदीप नाहर ने आत्महत्या कर लिया, ये बहुत ही अजीब बात है। दिशा और सुशांत सिंह राजपूत के दो और दोस्त जो कि सुशांत सिंह राजपूत से जुड़े हुए थे, उन्होंने पहले ही अपनी ज़िंदगी समाप्त कर ली है। तो इन सब के बीच क्या कोई कॉमन लिंक है, कोई कॉमन डोर है, या ये सिर्फ एक संजोग है? हमें इस पर विचार करना चाहिए और इस पर विचार करने से ही पता चलेगा कि असल में क्या है, असलियत क्या है। तो ये एक बहुत ही, अ, बड़ा आप कह सकते हैं बयान है, अ, Shekhar Suman जी की तरफ से, जो कि सुशांत सिंह राजपूत के जस्टिस के लिए बहुत दिनों से फाइट कर रहे हैं। तो उनका ये मानना है कि ये संजोग है या फिर इसमें कोई गहरी साजिश है, कोई चाल है। ये जो सब मौत हो रही है सुशांत सिंह राजपूत के बाद, उनसे जो लोग जुड़े थे, उनसे करीबी, अ, जो लोग थे, उनकी जान एक एक करके जा रही है और सब में एक कॉमन पैटर्न दिख रहा है कि वो सुसाइड कर रहे हैं। तो इसकी, अ, छानबीन होनी चाहिए, इस पर विचार करनी चाहिए और असलियत क्या है ये निकल के आना चाहिए। ऐसा ही Shekhar Suman जी ने कहा है इस ट्वीट में। तो दोस्तों आप भी कमेंट करके बताइएगा कि आप क्या सोचते हैं, और जैसे जैसे और इन्फॉर्मेशन आएंगे सुशांत सिंह राजपूत से रिलेटेड मैं आपको देता रहूँगा। मिलता हूँ अगले वीडियो में, बाय बाय।